तो हाँ गाइस, चलिए सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं। सीरीज़ के क्वेश्चन आंसर की जो सीरीज़ चल रही थी उसे आगे बढ़ाते हुए दोस्तों हम लोग आए हैं 101 क्वेश्चन तक। तो चलिए आइए इस वीडियो को बिना देर करते हुए हम लोग शुरू कर लेते हैं। जो बच्चे नहीं होंगे वो वीडियो को जाके इससे पहले वाले वीडियो को भी वॉच करिएगा, क्योंकि उससे पहले शायद हम लोगों ने तीन वीडियो को अपलोड कर दिया है। तो चलिए बिना देर करते हुए इस वीडियो को भी हम लोग शुरू कर देते हैं। देखिए जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि पहला क्वेश्चन, पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? पहला ऑप्शन दिख रहा होगा चार, दूसरा बारह, तीसरा तेरह, चौथा चौदह। तो ये आप ये बताइए कि इनमें से कौन सा राइट राइट ऑप्शन होने वाला है कि पोलो में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो दोस्तों पोलो में होते हैं चार खिलाड़ी। कितने खिलाड़ी होते हैं? चार खिलाड़ी। उसके बाद देखिए अब एक सौ दोवा नंबर क्वेश्चन हमारा है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है। पहला ऑप्शन है यूपी, दूसरा ऑप्शन है राजस्थान और तीसरा है एमपी और चौथा है महाराष्ट्र। तो आप ये बताइए कि इन चारों में से कौन सबसे सही है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन है दोस्तों? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य हमारा राजस्थान है। कौन है दोस्तों? राजस्थान, ठीक है, ये राजस्थान। उसके बाद देखिए 113 नंबर क्वेश्चन, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? दोस्तों जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों यदि बात करें जनसंख्या की दृष्टि से तो विश्व में भारत का दूसरा स्थान है। कैसा स्थान है? दूसरा। उसके बाद देखिए इजराइल की संसद का क्या नाम है? जल्दी जल्दी देखिए ऑप्शन क्या लिखा हुआ है, नेसेट, दूसरा ड्यूमा, तीसरा संसद, चौथा पंचायत। जल्दी जल्दी उत्तर बताइए कि इजराइल की संसद का क्या नाम है। ठीक है दोस्तों, तो आप बताइए जल्दी से इजराइल की संसद का क्या नाम है दोस्तों? नेसेट है। क्या है? नेसेट। फिर देखिए एक सौ पाँचवा नंबर क्वेश्चन हमारा कि भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है या फिर पुष्प, ठीक है यहाँ पुष्प रहेगा। भारत का राष्ट्रीय पुष्प क्या है दोस्तों? गुलाब, कमल, गेंदा, चमेली। बहुत सारे बच्चे जानते होंगे उसका उत्तर। तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? कमल है। जीव मिल्खा सिंह, जीव मिल्खा सिंह किस खेल से संबंधित है दोस्तों? चलिए जल्दी से उत्तर दीजिए कि जीव मिल्खा सिंह किस खेल से संबंधित है? हॉकी, फुटबॉल, दौड़, गोल्फ। किस खेल से है दोस्तों? उत्तर दीजिए। तो जीव मिल्खा सिंह दौड़ से संबंधित है। किससे संबंधित है? दौड़ से। अगला क्वेश्चन देखिए कि सूरत किस नदी के तट पर स्थित है दोस्तों? सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? पहला यमुना, दूसरा गंगा, तीसरा ताप्ती, चौथा नर्मदा। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए कि सूरत किस नदी के तट तट पर स्थित है। तो दोस्तों 107 नंबर का क्वेश्चन का आंसर होगा सी, ताप्ती। सूरज किस नदी पे, किसके तट पे स्थित है दोस्तों? ताप्ती नदी के। उसके बाद देखिए अरुणाचल प्रदेश की राजधानी। दोस्तों अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर, शिलोंग, दिसपुर, कोलकाता। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए कि अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश की राजधानी हमारी ईटानगर है। क्या है? ईटानगर। उसके बाद देखिए कि मुग, मुगल साम्राज्य के संस्थापक कौन था दोस्तों? जो दिल्ली सल्तनत पे मुगल संतरा मुगल साम्राज्य चला था, उसका संस्थापक कौन था दोस्तों? पहला ऑप्शन है अकबर, दूसरा हुमायूं, तीसरा जहांगीर, चौथा बाबर। राइट आंसर कौन सा होगा आप जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों राइट आंसर हमारा बाबर होगा। बा, बाबर ने ही मुगल साम्राज्य की स्थापना दिल्ली सल्तनत पे की थी। उसके बाद देखिए एक सौ दसवां नंबर क्वेश्चन, सबसे अधिक उपग्रह किस ग्रह के हैं? तो दोस्तों सबसे पूछ रहा है कि सबसे अधिक उपग्रह किस ग्रह के हैं? बुध, शुक्र, शनि, मंगल। बताइए सबसे अधिक उपग्रह किस उपग्रह के, किस ग्रह के पास हैं? तो दोस्तों शनि के पास सबसे अधिक उपग्रह है, ठीक है। चलिए एक सौ ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन देखिए कि शिक्षक दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? दोस्तों चीट टीचर्स सॉरी ठीक है, टीचर्स डे किस तारीख को मनाया जाता है दोस्तों? पाँच जून, ग्यारह जुलाई, पाँच सितंबर, इकतीस दिसंबर। जल्दी जल्दी बताइए राइट आंसर कौन सा होने वाला है। सब लोगों ने मनाया होगा पाँच सितंबर को। कब मनाया जाता है? पाँच सितंबर को। अगला देखिए कि भारत में प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। दोस्तों भारत में प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सरोजनी नायडू, मायावती, वसुंधरा राजे, सुचेता कृपलानी। जल्दी जल्दी बताइए एक सौ बारह नंबर का क्वेश्चन कौन सा आंसर होने वाला है दोस्तों? तो प्रथम प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी सुचेता कृपलानी। कौन थी दोस्तों? सुचेता कृपलानी। उसके बाद देखिए विश्व की सबसे लंबी नदी है। दोस्तों विश्व की सबसे लंबी नदी कौन है? नील, अमेजन, ब्रह्मपुत्र, गंगा। जल्दी जल्दी उत्तर बताइए कि विश्व की सबसे लंबी नदी कौन है दोस्तों। बात यहाँ फंस रही होगी नील और अमेजन में। तो अमेजन बड़ी है बट नील लंबी है। तो सबसे बड़ी नदी कौन है? लंबी। लंबी और बड़ी में बड़ा अंतर होता है। जैसे कि कुतुब मीनार लंबा है और लाल किला क्या है? बड़ा है। तो अमेजन बड़ी है और नील नदी क्या है? लंबा है, ठीक है, लंबी कुछ भी कहिए। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है। दोस्तों भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान है मेघालय, चेरापूंजी, नैनी नैनी और मानसिन राम। जल्दी जल्दी बताइए चारों ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट होने वाला है दोस्तों। भारत में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? तो है दोस्तों मानसिन राम। कौन है? मानसिन राम। उससे पहले चेरापूंजी हुआ करता था बट अभी फिलहाल इस दौर में मानसिन राम। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए कि तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होता है दोस्तों? जल, थल, वायु, ये तीनों सेनाओं के प्रमुख कौन है? तो कौन होता है दोस्तों? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, गवर्नर। जल्दी जल्दी उत्तर दीजिए कि तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होता है दोस्तों? राष्ट्रपति। कौन होता है? राष्ट्रपति। फिर देखिए 116 नंबर क्वेश्चन की भारत में सर्वप्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? दोस्तों भारत में सर्वप्रथम रेलगाड़ी कब चलाई गई थी? पहला ऑप्शन 1950 में, दूसरा ऑप्शन अठारह सौ चौवन में, तीसरा ऑप्शन 1935 में, चौथा ऑप्शन 1947 में। ये बताइए कि इसमें से कौन सा सही है, किस सन में सबसे पहले भारत में रेलगाड़ी चलाई गई थी? दोस्तों सबसे पहले रेलगाड़ी रेलगाड़ी चलाई गई थी अठारह सौ चौवन में। किस सन में चलाई गई थी? अठारह सौ चौवन में। अब अगला क्वेश्चन देखिए कि टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था दोस्तों? पहला ऑप्शन दिल्ली, दूसरा बंगाल, तीसरा उड़ीसा, चौथा मैसूर। टीपू सुल्तान दोस्तों कहाँ का शासक था? चारों ऑप्शन में से बताइए।
टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था दोस्तों? मैसूर का। कहाँ का था? मैसूर का। उसके बाद देखिए क्वेश्चन की ताजमहल का निर्माण किसने कराया था? दोस्तों ताजमहल का निर्माण किसने कराया था? औरंगज़ेब, जहांगीर, शाहजहां, अकबर। चारों ऑप्शन में से कौन से किसने शाहजहां ताजमहल का निर्माण कराया था? तो दोस्तों शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज की याद में ताजमहल का निर्माण कराया था। 119 नंबर क्वेश्चन देखिए कि किस दिन पृथ्वी पर दिन रात बराबर होती है? मतलब दोस्तों किस तारीख को दिन और रात दोनों क्या होते हैं? बराबर होते हैं। जल्दी जल्दी उत्तर में कमेंट करके बताइए दोस्तों कि राइट आंसर कौन सा होने वाला है। तेईस जून, तेईस जनवरी, तेईस फरवरी, तेईस मार्च, तेईस सितंबर। बताइए चारों में से कौन सा आंसर है जिस दिन, कौन सा दिन है जिस दिन दिन और रात दोनों क्या होते हैं? बराबर होते हैं। तो दोस्तों तेईस सितंबर, तेईस सितंबर को दिन और रात क्या होते हैं? बराबर होते हैं। उसके बाद देखिए बांग्लादेश की मुद्रा है टका, रुपया, रियाल, बांग्ली रुपया। तो दोस्तों बांग्लादेश की मुद्रा इन चारों में से कौन है, पहले आप कमेंट करके बताइए, फिर हम बताते हैं। बांग्लादेश की मुद्रा दोस्तों क्या है? टका है। क्या है? टका। देखिए 121 नंबर क्वेश्चन कि भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? दोस्तों भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? पहला ऑप्शन उपगुप्त, गुप्त, दूसरा है पुलकेशिन, पुलकेशिन और तीसरा है समुद्रगुप्त, चौथा है अशोक। बताइए चारों में से कौन सा राइट है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? दो, दोस्तों भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? समुद्रगुप्त। उसके बाद देखिए कि अर्जुन पुरस्कार किस खेल में दिया जाता है दोस्तों? अर्जुन पुरस्कार किस खेल में दिया जाता है? पहला ऑप्शन साहित्य, दूसरा खेल और तीसरा विज्ञान, चौथा फ़िल्म। बताइए चारों ऑप्शन में से ऐसा कौन सा है जिसमें अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है? तो दोस्तों अर्जुन पुरस्कार खेल में दिया जाता है। किस क्षेत्र में दिया जाता है? खेल वाले। तो एक सौ तेईसवां नंबर क्वेश्चन, महात्मा गांधी की समाधि स्थल है। मतलब दोस्तों महात्मा गांधी की जो समाधि है वो कहाँ पे मतलब एक प्रकार से गाड़ी गई है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन राजघाट, दूसरा वीरभूमि, तीसरा शांतिवन, चौथा किसान भूमि। अब बताइए चारों में से ऐसी कौन सी जगह है जहाँ पर महात्मा गांधी की समाधि को आ, आ, मतलब गाड़ा गया, ठीक है। तो बताइए जल्दी जल्दी उत्तर कौन सा होने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों राजघाट पे महात्मा गांधी की समाधि को रखा गया। उसके बाद देखिए भरतनाट्यम किस प्रदेश का लोक नृत्य है दोस्तों? भरतनाट्यम किस प्रदेश प्रदेश का लोक नृत्य है? पहला ऑप्शन राजस्थान, दूसरा बिहार, तीसरा तमिलनाडु, चौथा यूपी। तो दोस्तों भरतनाट्यम हमारा किसका लोक नृत्य है? तमिलनाडु का भरतनाट्यम हमारा लोक नृत्य है। उसके बाद देखिए भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान दोस्तों कहाँ स्थित है? पहला ऑप्शन पंजाब, दूसरा दिल्ली, तीसरा पटना, चौथा लखनऊ। बताइए चारों ऑप्शन में से किस जगह पे दोस्तों भारतीय कृषि अनुसंधान है? तो दोस्तों दिल्ली में है। कहाँ है? दिल्ली में। उसके बाद देखिए जगन्नाथ मंदिर की मंदिर किस प्रदेश में है दोस्तों?
जगन्नाथ मंदिर किस प्रदेश में है? पहला ऑप्शन असम, दूसरा आंध्र प्रदेश, तीसरा गुजरात, चौथा उड़ीसा। चारों में से दोस्तों एकदम राइट आंसर कौन सा होने वाला है? जगन्नाथ मंदिर कहाँ है दोस्तों? जगन्नाथ मंदिर उड़ीसा में है। कहाँ है? उड़ीसा में। बाल दिवस किस दिन मनाया जाता है दोस्तों? चिल्ड्रंस डे किस तारीख को मनाया जाता है? चौदह नवंबर, चौदह दिसंबर, चौदह जनवरी, चौदह फरवरी। जल्दी बताइए चारों चारों डेट में से किस डेट को बाल दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों चौदह नवंबर को चिल्ड्रंस डे के रूप में मनाया जाता है। उसके बाद देखिए विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? पहला है रोम, दूसरा न्यूयॉर्क, तीसरा जिनेवा, चौथा पेरिस। चारों में से कौन सा राइट आंसर होने वाला है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमें बताइए। तो दोस्तों विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जिनेवा में है। कहाँ है? जिनेवा में। उसके बाद देखिए उनतीस नंबर क्वेश्चन, आई मीन एक सौ। और विश्व का सबसे बड़ा महासागर दोस्तों आर्कटिक, प्रशांत, अटलांटिक, हिंद। चारों में से दोस्तों ऐसा कौन सा महासागर है जो विश्व का सबसे बड़ा सागर है? तो दोस्तों प्रशांत महासागर विश्व का सबसे बड़ा महासागर। जब इजिप्टा नामक उल्कापिंड हमारे पृथ्वी पे गिरा था तो उसी से इस प्रशांत महासागर का जन्म हुआ था। एक खूब बड़ा सा गड्ढा हो गया तो वहीं पानी भर गया, जो आज हमारे इस समय में प्रशांत महासागर के रूप में उभरा है। 130 नंबर क्वेश्चन, भारत में पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन बनी थी दोस्तों? पहला ऑप्शन विजय लक्ष्मी, दूसरा सरोजिनी नायडू, तीसरा मायावती, चौथा किरण बेदी। आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कि भारत में पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन बनी थी। तो दोस्तों हो गए हमारे इस वीडियो में भी तीस क्वेश्चन कंप्लीट। अगले अगले वीडियो में भी हम आप लोग को तीस ही क्वेश्चंस को कराने वाले हैं। तो फिलहाल इस वीडियो को आप लोग आई होप समझ ही गए होंगे। जो क्वेश्चन बताया होगा वो क्वेश्चन की आप लोगों ने अच्छे से प्रैक्टिस कर ली होगी। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि कोई भी वीडियो अपलोड करे तो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। चलिए चलते हैं अभी के लिए, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग पॉइंट को लेकर। जय हिंद, वंदे मातरम।